चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वहीं राज्यसभा सांसद kartikeyasharma ने भी कई मुद्दे राज्यसभा में उठाए, क्या कुछ उनके सवाल रहे, आइए ग्राफिक्स के जरिए आपको दिखाते हैं। वहीं पर kartikeyasharma ने सबसे पहले सवाल पूछा कि क्या पिछले तीन वर्षों के दौरान भारत से बाहर जाकर पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों की संख्या में बढ़ोतरी हुई? अगर हाँ तो राज्यवार ब्यौरा क्या है? तो यहां पर जवाब मिला, वर्ष 2022 में संख्या बढ़ी है और भारत सरकार ने छात्रों सहित सभी श्रेणियों के भारतीयों यात्रियों के लिए वीजा जारी करने की प्रक्रिया को सरल बनाने के मुद्दे को संबंधित सरकारों के साथ उठाया है। स्टूडेंट्स के मुद्दों पर सवाल उठाते हुए kartikeyasharma ने यहां पर पूछा कि विदेश जाने वाले जो विद्यार्थी हैं क्या उनकी संख्या में वृद्धि हुई है? तो वहीं उन्हें जवाब मिला कि हालांकि वीजा प्रदान करना किसी भी सरकार का संप्रभु निर्णय और विशेषाधिकार है जो उनकी प्रक्रियाओं के आधार पर उनके मिशनों के माध्यम से किया जाता है। तो वहीं kartikeyasharma ने सवाल पूछा कि क्या सरकार द्वारा विदेश जाने वाले विद्यार्थियों के लिए कोई छात्रवृत्ति योजना प्रस्तावित है? अगर हां तो योजनाओं का लाभ उठाने की प्रक्रिया का ब्यौरा क्या है? जवाब मिला, राष्ट्रीय विदेशी छात्रवृत्ति सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग द्वारा कार्यान्वित की जा रही है। तो वहीं kartikeyasharma ने सवाल पूछा कि क्या सरकार इसे स्वीकार करती है कि दिल्ली की हवा सांस लेने लायक नहीं बची? अगर हां तो प्रदूषण बढ़ने के क्या कारण हैं? तो वही जवाब उन्हें मिला कि दिल्ली एनसीआर में वायु प्रदूषण जो विपरीत मौसम संबंधी परिस्थितियों के कारण सर्दियों के दौरान बढ़ जाता है, इसके प्रमुख स्रोतों में औद्योगिक प्रदूषण, वाहनीय प्रदूषण है, बायोमास, पराली, ठोस अपशिष्ट जलाना, सैनिटरी लैंडफिल, ये मुख्य कारण है। इसके अलावा मुख्य स्रोतों में औद्योग, औद्योगिक जो रासायनिक पदार्थ निकलते हैं, लैंडफिल में आग आदि शामिल हैं। तो यहाँ पर कई तरह के अन्य मुद्दों पर राज्य, राज्यसभा सांसद kartikeyasharma ने सवाल उठाए। स्टूडेंट्स का मुद्दा उन्होंने उठाया कि भारत से कितने स्टूडेंट्स को विदेश में जाकर पढ़ाई करने के लिए वीजा मिला, इसका भी उन्हें जवाब दिया गया। तो वहीं उन्होंने दिल्ली की आबो हवा को लेकर भी सवाल उठाया कि क्या दिल्ली में वाकई हवा जो है वो सांस लेने लायक बची है या नहीं। तो वहीं आपको बता दें कि राज्यसभा में सवाल जवाब हुए, जहां पर kartikeyasharma ने स्टूडेंट्स को लेकर कई सवाल उठाए और दिल्ली की आबो हवा को लेकर भी उन्होंने सवाल उठाया कि क्या दिल्ली की जो हवा है वो सांस लेने लायक बची है या नहीं, अगर बची है तो प्रदूषण के बढ़ने के क्या कारण है।